इस वीडियो में आपको ज़मीन से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। अगर आप कोई भी किसी भी प्रकार की ज़मीन परचेज कर रहे हो, चाहे वो प्लॉट की ज़मीन हो, चाहे वो कृषि योग्य ज़मीन हो, आप इन दोनों में से किसी भी प्रकार की ज़मीन परचेज कर रहे हैं तो आपको कैसे पता लगाना है कि इस पर कोई अवैध कब्जा या मान लीजिए कोई भी किसी भी प्रकार का कानूनी विवाद, कोई भी इस पर केस तो नहीं चल रहा है या अन्य मामलों के संबंध में आप जानेंगे। यदि आप कोई ज़मीन परचेज कर रहे हैं तो आपके सारे क्वेश्चन इस वीडियो में मिल जाएँगे। आपको कोई भी वीडियो देखने की इसके बाद ज़रूरत नहीं है यदि आप जब एक ज़मीन खरीदना चाहते हैं तो, और कोई भी आपके साथ फ्रॉड नहीं होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ज़मीन खरीदते समय आपको तीन चीज़ों पर ध्यान देना है। सबसे पहली और महत्वपूर्ण चीज़ है कि अवैध कब्जा, कि इस ज़मीन पर कोई भी किसी भी प्रकार का अवैध कब्जा या कोई भी आंशिक कब्जा, वास्तविक कब्जा कुछ है तो नहीं। दूसरा जो है वो ज़मीन पर कोई भी कानूनी विवाद ऐसा तो नहीं है कि भाई जो ज़मीन आप खरीदने जा रहे हैं इस पर कोई भी केस हो और वो न्यायालय में विचारित हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तीसरा जो है वो ये देखना है कि ये ज़मीन जो है वो आपको दोबारा रजिस्ट्री तो नहीं की जाती है। तो ये तीनों चीज़ों के बारे में आप कैसे पता लगाएंगे वही इस वीडियो में बताना है। सबसे पहले बात करेंगे अवैध कब्जा के बारे में। देखिए, संपत्ति अंतहरण अधिनियम के अनुसार आपको जो भी ज़मीन आप खरीद रहे हैं, देखिए चाहे कोई भी संपत्ति हो, चाहे वो मकान खरीद रहे हैं आप, चाहे कोई भी ज़मीन खरीद रहे हैं आप, तो वहां पर आपको वास्तविक कब्जे की सूचना आपको जरूर होना चाहिए। देखिए, मैं आपको उदाहरण बता दूं एक, जैसे मान लीजिए आप कोई घर खरीद रहे हैं, ठीक है, सपोज that उस घर के मालिक ने जो उसमें किराएदार रहते थे उन्हें 10 साल के लिए एग्रीमेंट पे वो घर दे दिया, उसके बाद आपको नाम करा दिया। तो भाई नाम तो आपको भले ही करा दिया, लेकिन उसने एग्रीमेंट 10 साल का पहले ही कर दिया, तो आप उन किराएदार जो थे उन्हें 10 साल तक घर से बाहर नहीं निकाल सकते। इसलिए आपको जो भी किराएदार हैं उनकी वास्तविक सूचना होनी चाहिए कि भाई ये किराएदार उसमें रह रहे हैं, इनका क्या हित है, आपको सभी बातें जो हैं वो जान लेना है, ठीक है। देखिए, मैं आपको एक उदाहरण और दिए देता हूं। ए अपनी भूमि पाँच हजार रुपये में बेचने के लिए बी से एक संविदा करता है, बी भूमि पर कब्जा भी प्राप्त कर लेता है। इसके बाद ए उसी भूमि को सी के नाम छह हजार रुपये में बेच देता है, उसके नाम करा देता है। देखिए, यहाँ पर ए ने बी को भूमि अपनी तय की पाँच हजार में, ए को लगा कि भाई मेरी जमीन जो है वो अधिक महंगी जा रही है, फिर उसने क्या किया भाई, ए ने उसी भूमि को सी के नाम छह हजार रुपये में बेच दिया, ठीक है। फिर क्या हुआ आगे, सी व्यक्ति ने, सी व्यक्ति बी का भूमि में क्या हित है के बारे में कोई भी जांच नहीं करता। अब बी, बी जो व्यक्ति जिसने जमीन खरीदी है वो ये नहीं जांच करता कि बी का भूमि में क्या हित है, क्योंकि भाई जब, जब जमीन तय हुई थी तो बी ने उस पर कब्जा कर लिया था, और जब सी के वो जमीन नाम हुई तो सी व्यक्ति ने बी का भूमि में क्या हित है इसके बारे में कोई भी जांच नहीं की, ठीक है।
क्योंकि बी का भूमि पर कब्जा होना पर्याप्त आधार है। यह बात मानने के लिए कि सी को बी के हित के बारे में सूचना है और बी व्यक्ति जो है वो सी के विरुद्ध संविदा के विनिर्दिष्ट पालन को परिवर्तन करा सकता है। इसके लिए वो वाद भी ला सकता है और परिवर्तन भी करा सकता है। तो ध्यान रहे, आप चाहे जमीन खरीदें चाहे मकान खरीदें, आपको यह पता करना है कि कोई भी व्यक्ति कब्जा तो नहीं किए है, कोई भी व्यक्ति आंशिक रूप से कब्जा तो नहीं किए है। अगर वो कब्जा किए हुए है तो उसका उसमें क्या हित है, किस लिए वो कब्जा किए हुए है, ये सभी बातें आपको जानना जरूरी होता है। सभी बातों की जानकारी आपको करनी होती है। तो भाई अब जांच कैसे करेंगे? तो देखिए, यदि आप कोई भी ज़मीन खरीद रहे हैं तो आप वहां पर स्वयं जाकर स्वयं पता करें कि इस भूमि पर किसी का कब्जा तो नहीं है। ये बात जो कब्जा वाली बात तो है वो आपको भौतिक रूप से वहां जाकर ही पता करना पड़ेगा। आप दो चार बार जाएंगे, भाई किसी का इस पर कोई भी अवैध कब्जा तो नहीं की है, या मान लीजिए इस पर कोई भी किसी को रेंट में तो ज़मीन नहीं दे दी गई, ठीक है। ये सब जानकारी जो है आपको जुटाना है, ठीक है। ये बातें आपको पड़ोस से जो जहाँ पर ज़मीन है वहाँ पर पता लग जाएंगी, या आप खुद वहाँ चलकर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बात तो कब्जा वाली बात तो आपको कंफर्म हो गई कि आप कैसे पता कर सकते हैं। अब बात करेंगे कि आप ये कैसे पता करेंगे इस ज़मीन पर कोई कानूनी विवाद तो नहीं है, इस ज़मीन के मामले को लेकर कोई न्यायालय में कोई केस तो विचारण नहीं है, तो इस बात का पता कैसा करेंगे?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जिस व्यक्ति की ज़मीन खरीद रहे हैं उस ज़मीन के जो भी खसरा संख्या, खाता संख्या जो है उससे या उस व्यक्ति के नाम से आप खतौनी जो है निकलवा सकते हैं, ठीक है। अगर आप मान लीजिए बिहार से या अन्य किसी किसी भी प्रदेश से हैं, मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, अगर आप अन्य किसी अन्य किसी प्रदेश से हैं तो वहाँ पर भी खतौनी होती है और वहाँ भी आपको सारा डाटा मिल जाएगा। अब बात करेंगे भाई डाटा आप देखेंगे कैसे, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि देखिए इस खतौनी में खाता धारक का नाम, खसरा संख्या, क्षेत्रफल, आदेश, टिप्पणी सब कुछ दिया गया है। जब आप खा जब आप खाता धारक के नाम देखेंगे तो यहाँ पर बहुत से खाता धारक के नाम हैं, ठीक है। और जब आप क्षेत्रफल देंगे तो 1.7810, ठीक है, और खाता धारक हैं बहुत। तो अब भाई आपको पता कैसे चलेगा कि जैसे मान लीजिए आपको इनमें से कोई एक व्यक्ति ज़मीन बेच रहा है तो आपको पता कैसे लगेगा इस व्यक्ति के नाम कितनी ज़मीन है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए, ये पता लगाने के लिए आप उस व्यक्ति से बेनामा मांग मांग सकते हैं कि जब उसने ज़मीन खरीदी थी, जब उसने उस ज़मीन की रजिस्ट्री कराई थी तो भाई बेनामा कराया होगा, तो आप वो बेनामा दिखाइए कि आपने ज़मीन जो है वो कितनी खरीदी थी, कितने ईयर वो आपकी ज़मीन है, उसी के हिसाब से आपको विश्वास होगा और उस तभी आप जो है बेनामा देख के आपको एक्यूरेट पता हो जाएगा कि इस व्यक्ति ने कितनी ज़मीन खरीदी थी। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर मान लीजिए ज़मीन जो पैतृक रूप से मिली गई है, सपोज that एक व्यक्ति के पिता खत्म हो गए, तीन पुत्रों के नाम, तीन पुत्र हैं और यहाँ पर क्षेत्रफल में लिखा है 1.7810, ठीक है। तो तीनों में ये जो भी क्षेत्रफल है तीनों में एक तीनों में बराबर बटेगा, ठीक है। तो आप वहाँ इस प्रकार पता लगा सकते हैं। अगर मान लीजिए अगर किसी ने, किसी व्यक्ति ने ज़मीन खरीदी थी, फिर वो, वो आपको बेच रहा है, तो जब ज़मीन खरीदी थी उसका बैनामा होगा और बैनामा पर पूरा लिखा होगा कि आपको को उस व्यक्ति ने कितनी ज़मीन की रजिस्ट्री कराई है। उसी व्यक्ति, उसी बैनामा से आपको बिल्कुल दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसलिए जब भी आप ज़मीन नाम कराते हैं तो आपको अगर मान लीजिए उसने ज़मीन खरीदी थी वो, ठीक है, तो आप उसका बैनामा चेक करें। अगर नहीं खरीदी तो, तो आपको खतौनी से पता लग जाएगा कि भाई इसके हिस्से में ज़मीन कितनी आती है, ठीक है। अब बात करेंगे भाई आप ये कैसे पता कर पाएंगे कि ज़मीन विवादित, विवादित तो नहीं, तो यहाँ पर लिखा है खसरा संख्या, ठीक है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप टिप्पणी में ये भी देख लीजिए कि ज़मीन जो है वो बंधक तो नहीं है, इस पर कोई लोन तो नहीं है, ठीक है, ये भी आपको देखना बहुत ज़रूरी है। अब इसके बाद आप
देखिए यहाँ पर आपको खसरा संख्या जो है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा है घाटे के वादग्रस्त होने की स्थिति जाने, तो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो पूरा विवरण यहाँ पर आ जाएगा कि पुराना वाद और अधिनियम, धारा, वादी, प्रतिवादी, पंजीकरण तिथि, निस्तारण तिथि, और यहाँ पर लिखा है विवरण देखें, और भी अधिक विवरण देखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अगर कोई इस पर विवाद, कोई केस चल रहा है, ठीक है, वादग्रस्त है, तो सब कुछ पता चल जाएगा, दिनांक कब तारीख है, किससे वाद है, ठीक है। और देखिए मैं यहाँ पर आपको बता दूं, अगर मान लीजिए वो ज़मीन वादग्रस्त नहीं है, कोई कब्जा भी नहीं किए है, ठीक है, और मान लीजिए थोड़ी बहुत ज़मीन जो है वो और कोई कब्जा किए हुए है और कोई दावे हुए है, ठीक है, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो ज़मीन वादग्रस्त नहीं है, कब्जा भी कोई अधिक नहीं किए हुए है इस पर और कोई केस नहीं चल रहा है, तो बाद में उस ज़मीन को आप जो है उसकी नापतौल करवा सकते हैं, एसडीएम द्वारा जो है नापतौल करवा सकते हैं, तहसील द्वारा। फिर आपकी जो भी ज़मीन कब्जा किए हुए है वो आपकी छुड़ा के आपसे दे दी जाएगी। लेकिन आपसे मैं यही कहूँगा कि आप जब भी ज़मीन खरीदें तो ऐसी विवादग्रस्त ज़मीन खरीदें ही ना जिससे आपको बाद में कब्जा छुड़ाना पड़े, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर।